दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आईपीसी के सेक्शन 498 ए के तहत लीगल मैरिज की डेफिनेशन क्या है। क्या लीगल मैरिज करने वाली महिला ही आईपीसी के सेक्शन 498 ए के तहत कंप्लेन को दर्ज कर सकती है? कुछ इसी तरह का सवाल उठाता है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का ये लेटेस्ट जजमेंट, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। केस का टाइटल है Abhishek Singh versus Madhya Pradesh high court और इस केस की सुनवाई जस्टिस नंदित दुबे की बेंच कर रही थी। इस केस में शिकायतकर्ता महिला की कंप्लेन थी कि उसकी मैरिज अभिषेक यादव नाम के एक व्यक्ति से हुई थी और उनका एक बेटा भी है। पति पत्नी के बीच में लड़ाई होती है, जिसके बाद उसका पति अपने बेटे को लेकर कहीं चला जाता है। जब वो महिला अपने पति को ढूँढने के लिए कंप्लेन करती है तो उसकी हेल्प करने वाला जो पुलिस कांस्टेबल था वो उस महिला को पसंद करने लग जाता है। कुछ दिनों के बाद पुलिस कांस्टेबल उस महिला के साथ आर्य समाज मंदिर में शादी कर लेता है। हालाँकि महिला का अभी तक डाइवोर्स नहीं हुआ था, वो पहले से ही शादीशुदा थी। कुछ टाइम के बाद पुलिस कांस्टेबल और उसकी फैमिली उस महिला के साथ क्रुएल्टी करते हैं, जिसके बाद वो महिला आईपीसी के सेक्शन 498 ए के तहत उस पुलिस कांस्टेबल के खिलाफ शिकायत को दर्ज करती है। तो पुलिस कांस्टेबल ने इसी शिकायत के खिलाफ एक याचिका हाई कोर्ट में दायर की, जिसमें उसने कहा कि उसकी शादी लीगल नहीं थी, क्योंकि जब उन्होंने मैरिज की थी तब महिला पहले से ही शादीशुदा थी। इसीलिए आईपीसी का सेक्शन 498 ए के तहत वो महिला उस पर शिकायत को दर्ज नहीं कर सकती। लेकिन हाई कोर्ट ने आईपीसी के सेक्शन 498 ए की डेफिनेशन को क्लियर किया। सेक्शन 498 ए के तहत शिकायत करने के लिए मैरिज को लीगल प्रूफ करना जरूरी नहीं है, इसीलिए हाई कोर्ट ने पति की याचिका को खारिज कर दिया। यानी कि आईपीसी का सेक्शन 498 ए है वो तब लगाया जाता है जब किसी महिला के साथ रहने वाला व्यक्ति या फिर उसके साथ क्रुएल्टी करते हैं। तो यहाँ पर इसी बात को हाई कोर्ट ने क्लियर किया कि मैरिज लीगल थी या फिर नहीं थी, ये एक अलग मुद्दा है, लेकिन यहाँ पर क्रुएल्टी का मामला बनता है, इसीलिए यहाँ पर पुलिस कांस्टेबल की जो याचिका थी उसे खारिज कर दिया गया। तो होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।